नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका crazy GkTrick के ऑनलाइन यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। मैं हूं Dinesh Sahu और आज हमारी इंडियन geography की जो 10 क्वेश्चन सीरीज चल रही है इसको आगे बढ़ाते हुए अगला टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं। आज का हमारा टॉपिक रहेगा भारत के राष्ट्रीय उद्यान या फिर नेशनल पार्क। ठीक है, काफी ही महत्वपूर्ण टॉपिक है, किसी भी एग्जाम के दृष्टिकोण से इस टॉपिक से अक्सर एग्जाम में क्वेश्चन देखने को जरूर मिलता है। ठीक है, नेशनल पार्क के बारे में जो 10 क्वेश्चन सीरीज है इसके अंतर्गत आज हमारे ट्वेंटी एट्थ या फिर 28वां लेक्चर है। इसके पहले हमने 27 लेक्चर ऑलरेडी कंप्लीट कर लिए हैं। प्लेलिस्ट में आप, प्लेलिस्ट को आप फॉलो कर सकते हैं, वहां पर आपको सारे लेक्चर मिल जाएंगे। ठीक है, इसके अलावा थोड़ा सा मैं आपको 10 क्वेश्चन सीरीज के बारे में बता देता हूं कि जो ये हमारी 10 क्वेश्चन सीरीज चल रही है इसमें हम मोस्ट सिलेक्टेड क्वेश्चन रखते हैं जो कि एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है और बार-बार रिपीट होते हैं। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें geography पूछी जाती है, जैसे कि आप देखेंगे upsc का एग्जाम हो गया, स्टेट पीसीएस हो गया, जितने भी स्टेट के पीसीएस हैं, ठीक है, रेलवे हो गया, एसएससी हो गया, एसआई हो गया, एनडीए हो गया, कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम हो, सभी एग्जाम के लिए हमारी ये 10 क्वेश्चन सीरीज बेनिफिशियल है, इसको आप फॉलो कर सकते हैं ना। इसमें हम बहुत 15 क्वेश्चन के आसपास रखते हैं। ठीक है, कोई बड़ा टॉपिक है तो उसको हम 2-3 पार्ट में भी तोड़ लेते हैं। ठीक है, तो बहुत कम क्वेश्चन कम टाइम में हम आपको यहाँ पर आ, किसी भी टॉपिक का बहुत अच्छे से यहाँ पर रिकॉल करा देते हैं, तो आप इसको फॉलो जरूर कर लीजिए। चलिए सीधे हम पहले क्वेश्चन की ओर चलते हैं और पहला क्वेश्चन यहाँ पर डिस्कस करते हैं। पहला क्वेश्चन है, भारत ने अपना वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट किस वर्ष लॉन्च किया था या फिर आया था? ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर आएगा नाइन, हो जाएगा 1972। भारत में वन्य जीव संरक्षण अधिनियम या फिर वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन जो एक्ट है ये कब आया था? 1972 में आया था, आपको याद रखना है 1972 में आया था। कई बार ये क्वेश्चन एग्जाम में आया है। ठीक है, थोड़ा सा हम इस एक्ट के बारे में भी डिस्कस कर लें कि आखिर ये जो एक्ट लाया गया तो इसका उद्देश्य क्या था, क्यों ये लाया गया। ठीक है, तो देखिए 1972 है ना, आजादी के बाद बहुत ज्यादा टाइम नहीं है, लगभग बीस तेईस वर्ष का, 25 वर्ष का टाइम पीरियड है। तो इस समय क्या था, भारत के जो वन है, ठीक है, और वनों में कौन रहते हैं, वन्य जीव रहते हैं। कौन रहते हैं, वन्य जीव रहते हैं। तो भारत के जो वन्य जीव होते हैं यहाँ पर शिकार बहुत होते थे, है ना, कुछ लोग शौक के लिए करते थे, ठीक है, कुछ लोग इनकी खाल हो गई, दांत हो गए, हड्डियां हो गई, तो इनको मार्केट में सेल करते थे, बेचते थे और मोटी रकम कमाते थे। तो इन सभी चीजों पर लगाम लगाने के लिए सरकार के द्वारा वन्य जीव संरक्षण अधिनियम लाया गया था। अब आपके मन में क्वेश्चन आना चाहिए कि सर एक्ट के अंतर्गत क्या चीजें की गई, तो मेन चीज क्या की गई कि जो आप नेशनल पार्क देखते हैं, है ना, जो आप नेशनल पार्क देखते हैं, राष्‍ट्रीय उद्यान देखते हैं, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आप देखते हैं, इनको स्थापित किया देश भर में। इसमें क्या किया गया, आप देखते होंगे नेशनल पार्क घूमने जाते हैं तो इनको सरकार के द्वारा नियंत्रित किया जाता है या फिर चलाया जाता है। यहाँ पर कानून काफी सख्त होते हैं, इजीली आप यहाँ पर घूम नहीं सकते, निवास नहीं कर सकते, अपने पालतू जानवरों को चरा नहीं सकते। तो सरकार के यहाँ पर कानून लागू होते हैं और कठोरता से लागू होते हैं। ठीक है, तो आपको याद रखना है। और यहाँ पर जो भी वन्य जीव होते हैं उनका संरक्षण किया जाता है। तो देश भर में राष्ट्रीय उद्यान और वाइल्ड लाइफ जो सेंचुरीज होती हैं, वन्यजीव अभ्यारण्य होते हैं, इनकी स्थापना की गई थी इस एक्ट के द्वारा। अब आपको कमेंट में आंसर देना कि भारत में जो टाइगर प्रोजेक्ट आया था, है ना, टाइगर के प्रोटेक्शन के लिए ये कब आया था। नेक्स्ट जो हमारा लेक्चर रहेगा टेन क्वेश्चन सीरीज का, वो टाइगर प्रोजेक्ट पर ही रहेगा, तो इसका अभी आप कमेंट में आंसर दे दीजिए, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। भारत का पहला नेशनल पार्क कौन सा है या फिर भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो पहले हम देख लेते हैं ऑप्शन। कान्हा किसली, ये तो मध्य प्रदेश में है, ये नहीं है, ठीक है। रणथंभौर ये कहां पर है? तो आपको ये राजस्थान में देखने को मिलेगा। हेली नेशनल पार्क और डायनासोर, डायनासोर भी कहां पर है? मध्य प्रदेश में ही है। इसका सही आंसर हो जाएगा सी, ठीक है। अब ऐसे क्वेश्चन में क्या होता है, बच्चे अक्सर फंसते हैं। क्यों? क्योंकि बच्चे क्या रटते हैं कि भारत का नेशनल पार्क कौन सा है, तो भारत का पहला, भारत का पहला नेशनल पार्क है जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क, ठीक है, जो सही बात है, कोई गलत चीज याद नहीं करते वो। लेकिन जब इसकी स्थापना हुई थी तो हेली नेशनल पार्क के नाम से इसकी स्थापना हुई थी, तो आपको याद रखना है हेली नेशनल पार्क भी सही है और जिम कॉर्बेट भी सही है, लेकिन जिम कॉर्बेट यदि ऑप्शन में नहीं होता तो बच्चे थोड़ा सा यहां पर फंस जाते हैं। वर्तमान में पुनः इसका नाम चेंज की, किए जाने की योजना है और इसका नाम वर्तमान आगे चल करके रामगंगा नेशनल पार्क हो जाएगा, तो ये बात भी आपको याद रखनी है, काफी महत्वपूर्ण है। भारत का चूंकि पहला नेशनल पार्क है तो इसका आपको ईयर जानना भी जरूरी है। नाइनटीन, 1936 में इसकी स्थापना हुई थी नेशनल पार्क के रूप में, तो ये पॉइंट भी आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, यहाँ पर कुछ national park world wild life sanctuaries या फिर वर्ल्ड सेंचुरी दी हुई है, यहाँ पर आपको स्टेट से मैच करना है। पहला है गिर राष्ट्रीय उद्यान या फिर गिर वन क्षेत्र, ये कहां पर है? तो ये कहां पर है? असम में, तो इसका हो जाएगा चार, ठीक है, सॉरी असम में नहीं है, गुजरात में है, है ना, तो चार हो जाएगा इसका। भरतपुर वर्ल्ड सेंचुरी ये कहां पर है? तो <clears throat> Rajasthan में है, एक हो जाएगा, ठीक है। बांधवगढ़ कहां पर है? मध्य प्रदेश में है, नेशनल पार्क है एक, तो दो हो जाएगा। और चौथा काजीरंगा है, तो ये कहां पर है? असम में है, तो ये क्या हो जाएगा? तीन। तो चार एक तीन दो इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा बी, ठीक है, चार एक तीन दो। गिर राष्ट्रीय उद्यान, बब्बर शेर आपने देखा होगा, है ना, मोगली आप देखते होंगे, है ना, तो उसमें आपने जानवर देखे ही होंगे। तो जो बब्बर शेर होता है, जिसको यहाँ पर आप देखेंगे बाल होते हैं बहुत सारे, उसको हम क्या बोलते हैं? सिम्बा आपने सुना होगा ना, बचपन में कार्टून देखा होगा, ठीक है। तो गिर वही उसी को हम बोलते हैं बब्बर शेर, तो गिर नेशनल पार्क उसी लिए जाना जाता है, ठीक है। इसके अलावा भरतपुर जो वर्ल्ड सेंचुरी है, ये पक्षियों के लिए जानी जाती है। बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान ये कहां पर है? मध्य प्रदेश राज्य में बांधवगढ़ नेशनल पार्क है और ये बाघों की सघनता डेंसिटी के लिए जाना जाता है, ठीक है। यहां पर आपको सर्वाधिक बाघ कम क्षेत्रफल पर देखने को मिलेंगे। जो काजीरंगा नेशनल पार्क है ये एक सींग वाले गैंडे के लिए जाना जाता है और असम राज्य में है, ठीक है, याद रखना है। एक और कौन सा महत्वपूर्ण नेशनल पार्क है असम में? तो एक है काजीरंगा हो गया और एक हो गया मानस, है ना। मानस एक नदी भी है जो ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी है और एक और नेशनल पार्क भी यहाँ पर सिचुएटेड है, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। भारत का सबसे बड़ा नेशनल पार्क कौन सा है? तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सैकड़ों बार एग्जाम में आया हुआ है, ठीक है।
तो इसका आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन ही सही है, हेमिस नेशनल पार्क। ठीक है, याद रखना है पहला जो नेशनल पार्क था उसका नाम हेली नेशनल पार्क था और सबसे बड़ा जो नेशनल पार्क है इसका नाम हेमिस नेशनल पार्क है। यहां पर भी बच्चे काफी कंफ्यूज होते हैं। ठीक है, तो ये कहां पर है बच्चों? लद्दाख में है, है ना। इससे पहले ये कहाँ था? जम्मू कश्मीर में। अब आपको पता होगा पहले जम्मू कश्मीर राज्य था तो उसमें लद्दाख का क्षेत्र भी आ जाता था, लेकिन 2019 में, है ना, 31 अक्टूबर 2019 को इनको यूनियन टेरिटरी बना दिया गया दो। ठीक है, तो ये डेट भी याद रख लेना, 31 अक्टूबर 2019 जब ये दो न्यू, न्यू यूनियन टेरिटरी अस्तित्व में आई थी। ठीक है, तो लद्दाख एक नई यूनियन टेरिटरी बन गई। तो वर्तमान में ये कहां पर है? लद्दाख में है। और कुछ विशेषता बताऊं तो चूंकि सबसे बड़ा है तो इसका क्षेत्रफल भी याद करना आवश्यक है। 4400 वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल पर फैला हुआ ये क्या है? नेशनल पार्क है। इसके अलावा सबसे ऊंचाई, हाइट, सबसे ऊंचाई पर भी स्थित ये नेशनल पार्क है। इसके अलावा हिम तेंदुए, ठीक है, हिम तेंदुआ जो होता है, जो बर्फ में रहता है तेंदुआ, इसके लिए जाना जाता है, स्नो लेपर्ड इसको हम बोलते हैं। ठीक है, तो जितने भी डिटेल बताई हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट है। यहां से हर एक फैक्ट से क्वेश्चन आ सकता है, एरिया पूछ सकता है, हिम तेंदुआ मतलब ऐसा पूछ सकता है कि कौन सा नेशनल पार्क हिम तेंदुए के लिए जाना जाता है, सबसे ऊंचाई पर स्थित नेशनल पार्क कौन सा है, तो कहीं से भी एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है, आपको याद रखना है। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन को डिस्कस करने से पहले थोड़ा सा मैं आपको अपडेट दे दूं। यहां पर तो मैं आपको रिवीजन करा ही रहा हूं, आप मुझसे डिटेल में पढ़ना चाहते हो तो हमारी एप्लीकेशन पर आ सकते हैं, डिटेल में पढ़ सकते हैं। डिफरेंट फैकल्टी है हमारी, डिफरेंट सब्जेक्ट आप पढ़ सकते हैं, इंडिविजुअल सब्जेक्ट पढ़ने की भी यहाँ पर आपको फैसिलिटी मिल जाती है। ठीक है, तो डिफरेंट फाउंडेशन कोर्सेज आपको मिल जाएंगे। आप हमारी रूट एप्लीकेशन और Crazy GkTrick की एप्लीकेशन पर जुड़ करके पढ़ सकते हैं। दोनों ही एप्लीकेशन की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी, वहां पर आप एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। मुझसे geography पढ़ना चाहते हैं डिटेल में, इंडियन geography, वर्ल्ड geography, तो फाउंडेशन कोर्स आपको मिल जाएंगे, लाइव भी मिल जाएंगे, रिकॉर्डेड भी मिल जाएंगे। तो यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं और geography के कंसेप्ट क्लियर कर सकते हैं इंटरेस्टिंग तरीके से। ठीक है, इसके अलावा जीएस का हमने एक बहुत ही सस्ता और बहुत ही अच्छा कोर्स, ठीक है, जो आपके लिए बहुत ही अफोर्डेबल होगा, आरंभ बैच जिसको हमने नाम दिया है, ये जीएस का एक फाउंडेशन कोर्स है जो कि आपके किसी भी एग्जाम के लिए काफी महत्वपूर्ण है। स्टेट पीसीएस हो, ठीक है, यूपीएससी हो, एसएससी हो, रेलवे हो, किसी भी एग्जाम के लिए बेनिफिशियल है। इस पर लगभग आपको 12 सब्जेक्ट मिल जाते हैं। यहाँ पर 12 सब्जेक्ट लिखे हैं, साथ ही साथ ग्यारह सब्जेक्ट, सॉरी ग्यारह सब्जेक्ट और साथ ही साथ मंथली करंट अफेयर की ई बुक भी आपको मिल जाती है। ठीक है, तो बहुत ही अच्छा कोर्स है और बहुत ही सस्ता कोर्स है। ठीक है, आप इस नंबर पर कॉल करके बात कर सकते हैं। ठीक है, काफी अच्छा कोर्स है, इसको आप जरूर परचेस करें यदि आप तैयारी कर रहे हैं। इसके अलावा हमारी Crazy GkTrick की एप्लीकेशन भी है, यहाँ पर भी डिफरेंट कोर्सेज मिल जाते हैं, आप अवेल कर सकते हैं। जितने भी ये बच्चों कोर्स हैं, आप मैक्सिमम डिस्काउंट के लिए DSCGT, है ना, DSCGT यदि कूपन कोड अप्लाई करेंगे तो आपको मैक्सिमम डिस्काउंट इन कोर्सेज पर देखने को मिल जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं और अगला क्वेश्चन हम यहाँ पर डिस्कस करते हैं। सबसे ज्यादा नेशनल पार्क, ठीक है, सॉरी क्या क्वेश्चन है, सबसे ज्यादा नेशनल पार्क किस राज्य में है? तो आपको पता होगा मध्य प्रदेश राज्य जो है यहां पर सर्वाधिक वन क्षेत्र भी है, ठीक है, फॉरेस्ट कवर भी है। इसके अलावा सर्वाधिक नेशनल पार्क यहां पर आपको देखने को मिलते हैं। लगभग 11 नेशनल पार्क आपको मध्य प्रदेश में देखने को मिलते हैं। कान्हा किसली हो गया जो कि मध्य प्रदेश का पहला नेशनल पार्क था। अभी हमने बांधवगढ़ नेशनल पार्क देखा, ठीक है, पेंच नेशनल पार्क जहां पर मोगली लैंड है, आप जानते होंगे, सतपुड़ा नेशनल पार्क हो गया, ठीक है, संजय नेशनल पार्क हो गया, सतपुड़ा नेशनल पार्क हो गया, डायनासोर नेशनल पार्क हो गया, फॉसिल्स नेशनल पार्क हो गया, ठीक है, ये सभी नेशनल पार्क कहां पर है, मध्य प्रदेश में देखने को मिलते हैं। अगला क्वेश्चन है देश का सबसे छोटा राष्‍ट्रीय उद्यान। अभी हमने सबसे बड़ा देखा था हेमिस, अब आ गया सबसे छोटा। ऐसे एग्जाम में क्वेश्चन जरूर देखने को मिलते हैं। साउथ बटन जिसका नाम है, तो ये कहां पर सिचुएटेड है, है ना, किस राज्य में है? असम, झारखंड, अंडमान निकोबार या फिर राजस्थान। तो अच्छा क्वेश्चन है, इसका आंसर हो जाएगा अंडमान निकोबार जो आइलैंड है, जो भारत का सबसे बड़ा द्वीप समूह है, यहाँ पर ज्यादातर क्षेत्र आपको वन क्षेत्र ही देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर ही भारत का सबसे छोटा नेशनल पार्क 0.03 वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल पर फैला है, ये भारत का सबसे छोटा नेशनल पार्क है। नाम भी पूछ लेता है कई बार, साउथ बटन नेशनल पार्क या फिर दक्षिणी बटन नेशनल पार्क, तो आपको याद रखना है कहां पर है, अंडमान निकोबार पर ये सिचुएटेड है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, दुनिया का पहला तैरता हुआ नेशनल पार्क भारत के किस राज्य में है? ठीक है, तो कहां पर है बच्चों? मणिपुर में स्थित है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्या नाम है इसका? Keibul Lamjao, Keibul Lamjao national park Manipur में स्थित है और भारत का तैरता हुआ नेशनल पार्क है। तैरता हुआ नेशनल पार्क से मतलब क्या है, इसका हिस्सा जो लोकटक झील है यहाँ पर, है ना, मणिपुर में लोकटक झील झील है, यहाँ से भी काफी क्वेश्चन आते हैं। लोकटक लेक जिसको हम बोलते हैं यहाँ पर स्थित है और इसी लेक पे आपको ये नेशनल पार्क देखने को मिलता है। इसके अलावा जो ये नेशनल पार्क है बच्चों, ये सांगाई हिरण, ठीक है, जो सांगाई हिरण है इसके लिए जाना जाता है। सांगाई हिरण को हम डांसिंग डियर भी बोलते हैं। जब ये चलता है तो ऐसा लगता है जैसे डांस करते हुए चल रहा हो, ठीक है, तो उसको हम डांसिंग डियर बोलते हैं। 1950 के आसपास, 1950 के आसपास आजादी के बाद ऐसा माना जाता था कि जो सांगाई हिरण है ये विलुप्त हो गए हैं, है ना, समाप्त हो गए हैं। लेकिन कुछ टाइम के बाद इनको कीबुल लामजाओ नेशनल पार्क में वापस से ढूंढा गया। तो एक प्रजाति है जो खत्म होने की कगार पर है, इसलिए और महत्वपूर्ण हो जाता है ये नेशनल पार्क। ये लोकटक झील पर है। तो ये सारे पॉइंट जितने भी बताए हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आगे यहां से भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, निम्न में से कौन सा जोड़ा सही है? ठीक है, कुछ यहां पर नेशनल पार्क दिए हैं और कुछ राज्य हैं दिए हैं, तो आपको बताना है कौन सा सही है।
बंदीपुर कहाँ है? कर्नाटक में है, ठीक है, तो ये तो गलत है भैया, ठीक है, कर्नाटक सही हो जाएगा। मानस कहाँ है? तो ये भी गलत है, ठीक है, ये कहाँ पर है? मानस असम राज्य में है, आपको पता ही होगा, अभी मैंने डिस्कस कराया था। रणथंभौर कहाँ पर है? राजस्थान में, ये बिल्कुल सही है। और सिमलीपाल कहाँ है? तो उड़ीसा राज्य में सिमलीपाल है, ठीक है। तो रणथंभौर राजस्थान में, सी आंसर इसका बिल्कुल सही हो जाएगा, बाकी यहाँ पर गलत मैच है। बाकी कहाँ पर है वो भी मैंने आपको यहाँ पर राज्य बता दिए है ना। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, Dudhwa national park, Dudhwa national park और एक और चंद्रप्रभा यहाँ पर, अ, उद्यान है, ठीक है। तो कहां पर ये? उत्तर प्रदेश, डी। उत्तर प्रदेश का एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान, एकमात्र नेशनल पार्क है जो कि नेपाल और उत्तर प्रदेश या फिर नेपाल और भारत की सीमा में लखीमपुर खीरी एक जिला है, यहां पर यह अवस्थित है। एकमात्र नेशनल पार्क है यूपी का, <clears throat> इसलिए काफी ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। एक चंद्रप्रभा है ना, चंद्रप्रभा वन्यजीव वन्यजीव विहार भी यहां पर है, विहार, ठीक है, ये भी काफी पूछा जाता है, तो ये भी आपको याद रखना, ठीक है। ये नेशनल पार्क एक ही है, दुधवा कहां पर है। इसके अलावा बारहसिंगा के लिए जाना जाता है, किस लिए? बारहसिंगा, बारह सिंगा, बारहसिंगा क्या होता है? एक हिरण टाइप का होता है, उसमें सींग बहुत ज्यादा होते हैं, तो उसको हम बारहसिंगा बोलते हैं, तो बारहसिंगा के लिए जाना जाता है, आपको याद रखना है, ठीक है। ये उत्तर प्रदेश राज्य है, है ना, यहाँ पर लखीमपुर खीरी आपको देखने को मिलेगा, यहाँ पर ही ये नेशनल पार्क है। सलीम अली नेशनल पार्क है ना, सलीम अली में ये चिड़िया मैंने उड़ा दी क्योंकि जो सलीम अली है इनको हम वर्ल्ड मैन ऑफ इंडिया भी कहा जाता कह, कहते हैं, ठीक है। जो सलीम अली थे ये क्या थे? पक्षी वैज्ञानिक थे, पक्षी वैज्ञानिक थे, ठीक है। और इनके ही प्रयासों से हरियाणा में एक नेशनल पार्क की स्थापना की गई थी जिसको हम बोलते हैं सुल्तानपुर। क्या बोलते हैं? सुल्तानपुर पक्षी विहार के रूप में इसकी स्थापना हुई थी। वर्तमान में ये नेशनल पार्क है, ठीक है, सुल्तानपुर पक्षी विहार या फिर नेशनल पार्क। तो सलीम अली के बारे में भी याद रखना, हरियाणा से इनका संबंध है, पक्षी वैज्ञानिक थे, ठीक है। तो फिलहाल में क्वेश्चन कुछ और है, सलीम अली नेशनल पार्क कहां पर है ये पूछा जा रहा है, तो ये हरियाणा में नहीं है, ये जम्मू कश्मीर में है, ठीक है। कहां पर है सलीम अली नेशनल पार्क? कहां पर है बच्चों? जम्मू कश्मीर में है। लेकिन याद रखना है सलीम अली के प्रयासों से, जो कि एक पक्षी वैज्ञानिक थे, सुल्तानपुर पक्षी विहार की स्थापना की गई थी। वर्तमान में इसको नेशनल पार्क का दर्जा है, ठीक है। सुल्तानपुर जो पक्षी विहार है प्रवासी पक्षियों के लिए भी जाना जाता है, आपको याद रखना है, ठीक है। यहां पर मैंने आपको चिड़िया भी उड़ा दी है, इसको भी आप देख सकते हैं। चलिए, Bhitarkanika national park most important है, ठीक है। ऑलिव रिडले कछुए जो कि एक आ, आ, खत्म होती प्रजाति है, है ना, खतरे में, आ, इस खतरे वाली प्रजाति जो तेजी से समाप्त हो रही है, तो ये जो नेशनल पार्क है ऑलिव रिडले कछुए कछुए के लिए ही जाना जाता है, आपको याद रखना है कहां पर है, तो उड़ीसा राज्य में है, है ना। ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है कि ऑलिव रिडले जो कछुए होते हैं इसके लिए कौन सा नेशनल पार्क जाना जाता है, तो भीतरकनिका नेशनल पार्क है ना, ऑलिव।
रिडले कछुए, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, ठीक है, उड़ीसा राज्य है। Nanda Devi national park, Nanda Devi simple सा है, आपको नाम से समझ जाना चाहिए यदि आपने इंडियन geography पढ़ी है तो, है ना। नंदा देवी कहां पर है? नंदा देवी कहां पर है? उत्तराखंड राज्य जो है, है ना, उत्तराखंड राज्य में नंदा देवी एक माउंटेन पीक है और इसी के नाम पर एक नेशनल पार्क है। बहुत सारे नेशनल पार्क बच्चों कुछ नदियों के नाम पर हैं, कुछ वहां पर माउंटेन पीक्स के नाम पर हैं, ऐसे बहुत सारे कॉमन आपको देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि नंदा देवी हो गया, मानस नेशनल पार्क हो गया, ठीक है, तो ये आपको इजिली याद हो जाते हैं। नंदा देवी एक माउंटेन पीक भी है, तो इसकी हाइट आप मुझे बताइए कमेंट बॉक्स में कितनी है, ठीक है। उत्तराखंड राज्य की सबसे ऊंची चोटी है। यदि उत्तराखंड राज्य की बात करूं तो एक फूलों की घाटी नेशनल पार्क भी यहाँ पर काफी ज्यादा फेमस है, काफी क्वेश्चन आते हैं। जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क भी यहाँ पर है, पहला नेशनल पार्क अभी मैंने आपको डिस्कस कराया था, तो याद रखना है, ठीक है। अगला है गैंडों के लिए प्रसिद्ध अभ्यारण्य कौन सा है या फिर नेशनल पार्क, यहाँ पर नेशनल पार्क होना चाहिए, कौन सा है, यह किस राज्य में स्थित है? गैंडे के लिए जाना जाना, जाने जाना वाला नेशनल पार्क, तो कौन सा है गैंडे के लिए? काजीरंगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक सींग वाला गैंडा जो होता है, ठीक है, इसके लिए काजीरंगा नेशनल पार्क जाना जा, जाना जाता है, जो कि असम राज्य में सिचुएटेड है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चों, सैकड़ों बार आता है, ठीक है। यदि कोई नेशनल पार्क किसी खास जानवर या फिर जीव जंतु के लिए जाना जाता है तो यहाँ से काफी क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिलते हैं, आपको याद रखना है। जैसे कि मैंने अभी हिम तेंदुआ बताया, बब्बर शेर, शेर बताया, ऑलिव रिडले कछुए बताए, सांगाई हिरण बना बताया, तो इनकी आप एक अलग से लिस्ट बना लीजिए, है ना, बारहसिंगा बताया, तो ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में काफी देखने को मिलते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन है, बंदीपुर राष्‍ट्रीय उद्यान किस राज्य में है? काफी महत्वपूर्ण नेशनल पार्क है, इसका आंसर हो जाएगा कर्नाटक। दक्षिण भारत का एक राज्य है कर्नाटक, जहां पर बंदीपुर नेशनल पार्क देखने को मिलता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखना है, ठीक है। अगला है कंचनजंगा राष्‍ट्रीय उद्यान। अभी मैंने आपको बताया था ना, बहुत सारे नेशनल पार्क ऐसे हैं जो कि माउंटेन से रिलेटेड हैं, उसी में से एक ये है कंचनजंगा, ठीक है, राष्‍ट्रीय उद्यान भी है और भारत में हिमालय की सबसे ऊंची चोटी है, जिसकी ऊंचाई कितनी है? छियासी ग्यारह। बहुत अच्छे से हिमालय पढ़ा रखा है, यदि हिमालय पढ़ना चाहते हैं तो बहुत सारे चार पांच लेक्चर मैंने उस पर बना रखे हैं, geography by Sahu sir वाली प्लेलिस्ट को फॉलो कर सकते हैं, वहां पर पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो कहां पर है बच्चों? सिक्किम राज्य में आपको कंचनजंगा नेशनल पार्क देखने को मिलता है, ठीक है। तो ये हमने बच्चों पंद्रह क्वेश्चन डिस्कस किए, है ना, जो पंद्रह के पंद्रह क्वेश्चन है इसमें से पूरे पंद्रह क्वेश्चन ऐसे हैं जो बार-बार एग्जाम में रिपीट होते हैं। इनके साथ-साथ कुछ हमने अन्य डिटेल भी देखी, उसको भी आपको नोट डाउन करना है, ठीक है। बाकी डिटेल में आप पढ़ना चाहते हैं तो हमारे साथ जुड़ करके पढ़ सकते हैं, मेरे दोनों, अ, कोर्सेज आपको लाइव और रिकॉर्डेड मिल जाएंगे हमारी रूट एप्लीकेशन पर। रूट एप्लीकेशन को आप डाउनलोड कर सकते हैं और डिटेल में पढ़ सकते हैं। डिफरेंट सब्जेक्ट भी अलग-अलग एक्सपर्ट फैकल्टी के साथ पढ़ सकते हैं।
तो अगला जो हमारा लेक्चर आएगा, ठीक है, वो किससे रिलेटेड रहेगा, वो हम टाइगर प्रोजेक्ट से रिलेटेड उसको हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो जितने भी नेशनल पार्क है एक बार आप अच्छे से पढ़ लेना, रिवीजन कर लेना, काफी क्वेश्चन यहाँ से एग्जाम में देखने को मिलते हैं, हर एक एग्जाम का काफी फेवरेट टॉपिक माना जाता है। तो कमेंट में बताइएगा कि आज का आपको वीडियो लेक्चर कैसा लगा। यदि अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, कोई अच्छा सा कमेंट भी कर सकते हैं। बहुत जल्दी मिलेंगे अगले कोई बेहतर लेक्चर के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिए, पढ़ते रहिए। जय हिंद, बाय बाय, टेक केयर।